Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. अभी कुछ दिन पहले केनफ और मॉर्निंग ग्लोरी के कुछ plant अपने आप ग्रो हो गए थे, तो उसको हमने ट्रांसप्लांट किया था, आपसे शेयर भी किया था। वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर चेक कीजिए। तो छोटे प्लास्टिक पॉट में लगा दिया था, तो अभी उसमें काफ़ी अच्छे से ग्रोथ कर रहा था। तो फिर पापा ने कहा था कि जिस ग्रो बैग में लास्ट ईयर केनफ plant लगा हुआ था उसी ग्रो बैग में ये छोटा plant भी शिफ्ट कर दो। लेकिन इस ग्रो बैग में आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा प्लांट्स हो गए हैं जो अपने आप ग्रो हो गए हैं। इसमें गेंदा लगा हुआ है, पिटूनिया लगाया हुआ है, तुलसी जी भी हैं इसमें और डायंथस भी है और मॉर्निंग ग्लोरी भी एक plant है जो कि छुप गया और ग्रोथ नहीं कर पाया क्योंकि उसको ज़्यादा धूप भी नहीं मिली और फिर उसमें सीड्स भी बन रहे थे। तो वो जब सीड बनते हैं पौधे पे फिर वो ग्रोथ नहीं कर पाता है। तो हमारा ये मैरीगोल्ड भी अब Flowers दे रहा है, तो इसको हटाने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है। और ये कोई भी plant ऐसे नहीं है जिसको हटाया जाए, क्योंकि इस समय पिटूनिया पे भी Flowers हैं, मैरीगोल्ड में भी कलियाँ हैं, तुलसी जी पे भी इसमें सीड्स बन रहे हैं। और ये जो मॉर्निंग ग्लोरी है, देखिए इसमें सीड बनने लगे थे तो इसको सनलाइट नहीं मिल पाई क्योंकि आसपास के पौधे काफ़ी बड़े हो गए और सही से धूप ना मिलने की वजह से ग्रोथ बंद हो गई। और ये जो सूखा हुआ पौधा आप देख रहे हैं, स्टिक्स ही लगी हुई है इसमें, तो ये लास्ट ईयर का केनफ plant ही है जो कि काफ़ी बड़ा हो गया था। और देखिए इसके स्टेम को हल्का स्क्रैच करेंगे, ये ब्राउन हो चुका है, यानी पूरी तरह सूख चुका है। हमने सोचा था मॉर्निंग ग्लोरी इसमें ग्रोथ करेगी तो इसी पे ही इसको चला देंगे, लेकिन अभी उसको धूप नहीं मिल पाई और सीड बनने लगे तो plant पुराना हो गया। तो ये केनफ plant शिफ्ट करने के लिए पापा ने ही कहा था, लेकिन वीडियो शूट नहीं करनी थी क्योंकि ये कोई ऐसा खास टॉपिक नहीं है। लेकिन वीडियो शूट इसलिए की क्योंकि अगर आपको कोई plant शिफ्ट करना पड़ जाए और सेम पॉट में काफ़ी प्लांट्स हैं तो क्या करना चाहिए। तो फिर हमने एक साइड सेलेक्ट की इसमें, और ये पूरब दिशा की ओर मुंह है इसका, यानी कि ईस्ट फेसिंग साइड हमने ली है। और जितने ये छोटे प्लांट्स हैं गेंदे के, ये तो ग्रोथ नहीं कर पाएंगे क्योंकि साइड के प्लांट्स काफ़ी बड़े हो गए हैं, तो इनको हटा देते हैं और थोड़ी जगह बना लेते हैं। लेकिन फिर हमें दिखाई दिया कि मॉर्निंग ग्लोरी में भी एक सीड पॉट तैयार हो चुका है, जो कि अभी तो इसने Flowers ही दिए थे, लेकिन इतनी जल्दी सीड बन गए तो plant पुराना होने लगा और फिर धूप नहीं मिल पाई, ग्रोथ नहीं हो पाई, फर्टिलाइज़र नहीं मिल पाया, तो फिर ये ग्रोथ नहीं कर पाया। तो अभी हमने एक इसका साइड बना ली है, कोना तैयार कर लिया है। अब मिट्टी हटा दी है और इसमें लगभग दो मुट्ठी के करीब हम काउडंग यानी गोबर की खाद मिक्स कर रहे हैं, जिससे जो जाने वाला plant है इसमें वो आगे को अच्छी ग्रोथ कर पाएगा। तो अभी केनफ plant को मिट्टी से बाहर निकालते हैं। वैसे तो पूरी मिट्टी से बाहर आ जाता है ये, लेकिन ग्रो बैग में इतनी जगह नहीं है कि ये सारी मिट्टी के साथ शिफ्ट हो जाए, इसीलिए जैसे हम केक का पीस कट करते हैं अपने ट्रांसप्लांटेशन में, बिल्कुल उसी तरह ये मिट्टी हमने कट कर ली है। तो इससे रूट्स के साथ ही plant बाहर आ जाता है और शॉक में नहीं जाता। जबकि कल सुबह को इस पर पूरी धूप पड़ेगी तो plant पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, बेकार नहीं होगा, मुरझाएगा नहीं, क्योंकि हमने रूट्स को डिस्टर्ब नहीं किया है।
और फिर ऊपर से इसमें एक दो मुट्ठी खाद और डाल देते हैं। इससे क्या होगा, जो मिट्टी है इसमें खाद नहीं है क्योंकि इतने सारे प्लांट्स ग्रो हो गए थे और केनफ प्लांट ख़त्म हो गया था, तो हमने इस पर ध्यान नहीं दिया और कोई फर्टिलाइज़र ऐड नहीं किया। तो वापस से इसमें दो मुट्ठी हमने गोबर की खाद और डाल दी है और ऊपर से जिस मिट्टी से ये प्लांट बाहर आया था वो भी थोड़ी भर देते हैं क्योंकि ग्रो बैग खाली है। जैसे जैसे ये ग्रोथ करता जाएगा ना, वैसे ये साइड के जो प्लांट्स हैं ये सभी सीजनल प्लांट्स हैं, तो ये सभी ख़त्म हो जाएंगे कुछ टाइम के बाद, फ्लावर्स देने के बाद, और फिर ये केनफ ही ग्रोथ करता जाएगा। और लास्ट ईयर की फ्लावरिंग देखकर आपका दिल खुश हो जाएगा, ज़रूर चेक कीजिएगा। तो वही प्लांट जो था लास्ट ईयर का उसी के बराबर में हमने लगा दिया है, वो भी साइड में था, सेंटर में नहीं लगाया था, ये भी साइड में ही लगा दिया है क्योंकि रूट्स फैलने के लिए काफ़ी ग्रो बैग में जगह है इसमें। तो ये प्लांट अब ईस्ट फेसिंग है, यानी पूरब दिशा की ओर इसका मुंह है, तो उगते हुए सूरज से लेकर दोपहर के सूरज तक इसको काफ़ी अच्छी धूप मिल जाएगी, लगभग तीन चार घंटे की। और एक बार ये ऊंचा निकल गया तो ये अपने आप ऊपर की तरफ ग्रोथ करता चला जाएगा और फर्टिलाइजर तो मिलेगा ही। अब ये सीड्स हैं जो कि लास्ट ईयर हमने कलेक्ट किए थे, वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ज़रूर चेक कीजिए। इसके सीड्स में थोड़े थोड़े कांटे होते हैं, पूरे हाथों में लग जाते हैं जब हम सीड पॉट से सीड को बाहर निकालते हैं, तो थोड़ा ध्यान से ही कीजिएगा। और ये कुछ सीड्स हमने इसी मिट्टी में लगा दिए हैं, हल्की नमी मिलती रहेगी और सीड जर्मिनेट हो जाएंगे। ये प्लांट लास्ट ईयर का ही है, जब सीड्स पक गए थे और गिर गए थे इसी पॉट में, तो एक पौधा तैयार हुआ था, लेकिन फ्लावर्स नहीं दे पाया क्योंकि सीजन ऑफ हो गया था। तो अब इसमें रीग्रोथ हो चुकी है, नई पत्तियां आ गई हैं। ऐसे ही ये एक लास्ट ईयर का प्लांट है, देखिए एक बेकार ग्रो बैग में लगाया हुआ है, आटा बैग में, और लेकिन इसमें भी न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। तो इस तरह से जो केनफ के लास्ट ईयर के प्लांट हैं उनमें भी ग्रोथ हो जाती है, उस पर भी हमने वीडियो शेयर की थी, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स की वीडियो ज़रूर चेक कीजिए। ये एक और प्लांट है जो सूख चुका है। बाकी जहाँ जहाँ सीड्स गिरे होंगे वहाँ वहाँ नमी मिलने पर अपने आप केनफ के प्लांट हमारे यहाँ ग्रो हो जाते हैं, सीड्स जर्मिनेट हो जाते हैं। आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you.